ॐ नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ॐ नमः शिवाय, Guruji सदा सहाय।
जय Guruji संगत जी। अबाउट सिक्स इयर्स अगो, मैं थोड़ा सा शुरू करती हूँ। मेरे दो बच्चे हैं, दो बेटियाँ। तो बड़ी की शादी हो गई थी, थर्टीन इयर्स हो गए उसको, और छोटी की शादी हो रही थी। तो मेरे हस्बैंड सुबह चले जाते थे, तो मुझे बड़ी बड़ी बेचैनी सी होती थी कि मेरी छोटी सी बेटी है, जा रही है, घर खाली हो जाएगा, लाइक घर की रौनक है, तो बड़ी बहुत रहती थी। तो मेरे हस्बैंड काफ़ी समझते थे, तो सब फ्रेंड्स बोलते थे यहाँ आ जाओ, वहाँ आ जाओ, हम ये मंदिर जाते हैं, वो मंदिर जाते हैं। तो हम लोगों ने शुरू किया। अभी शादी हो रही थी, प्लानिंग कर रहे थे, सब कर रहे थे, देख रहे थे जगह कहाँ करनी है। तो यहाँ गए, कोई मंदिर नहीं था न्यू जर्सी में, कोई भी मंदिर ऐसा नहीं था जहाँ हमको हमारे दोस्त लेके नहीं गए। गए आए वापस, दोनों दोबारा जाना नहीं नहीं नहीं, मतलब दोबारा जाने का दिल नहीं हो रहा था। सडनली एक फ्रेंड का फ़ोन आया कि ऐसे ऐसे हैं हमारे गुरुजी, ब्लेस करते हैं। और मैं एक ऐसी फैमिली से आती हूँ, दिल्ली में पैदा हुई, राजेंद्र नगर में। कभी घर में कोई पूजा पाठ नहीं, कोई मंदिर जाते नहीं, ना मैंने सीखा कभी मंदिर जाना, कैसे पूजा होती है, भगवान कैसे घर में रखे जाते हैं वो भी पता नहीं। और चली हूँ मंदिर में अपने आप को ढूँढने, तो पता चला गुरुजी। अरे गुरुजी, ये मतलब मैं तो भगवान को भी नहीं मानती, तो गुरुजी क्या। गई, जब मैं गई वहाँ पे मैं डेढ़ घंटा बैठी and I am starting crying. मुझे समझ नहीं आ रहा है क्या हो रहा है। मुझे ऐसे लग रहा है कि मैं, मेरा बचपन है ये, सारी ज़िंदगी जहाँ पे रही हूँ, सारी तरफ गुरुद्वारे थे, सारे दोस्त सरदार थे, सारी ज़िंदगी गुरबानी सुनती आई हूँ। मुझे ऐसे लगा मेरे कानों में अमृत आ रहा है, क्या आ रहा है मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, पर मुझे लगा कि मैं अपनी रूट्स के पास चली गई हूँ, कुछ पता नहीं। And I am married to a Sindhi guy, तो उनकी मम्मी गुरु नानक को मानती थी, तो उन्होंने बचपन से वो सब सुना हुआ। इवन मेरा पहला बच्चा जब हुआ है दिल्ली में, तब मेरी सास मुझे गुरुद्वारे लेके गई थी माथा टिकाने। ठीक है, हम पहली बार गए, अब मैं घर आई और मैं कुछ ऐसा सुन के आई, मैं पागल हो गई। अब मेरी याददाश्त है ना बहुत ज़्यादा ख़राब है, जो दो चार शब्द मुझे याद रहे मैंने उनको गूगल करना शुरू किया, यूट्यूब में ढूंढा। एक मिला कोई शुक्र करा मैं गुरुजी, एक गुरु मेरी पूजा, समथिंग इजी इजी थे, मैंने ढूंढा यूट्यूब में। फिर मैं सुनने लगी, पता नहीं कैसे सब मुझे बोलने लगे यहाँ हो, दोबारा हो, ऐसे हो, वैसे हो। वुडब्रिज में मैं पिछले पच्चीस तीस साल से रहती हूँ, मुझे कभी नहीं पता कि ऐसा कोई Guruji Ka Mandir है, क्या है, कैसे है। मैं वहाँ गई, जाने लगी। बार बार दिल करता था मैं बाहर जाऊं, मंदिर जाऊं। मेरे पास आ, कार मैं नहीं चलाती, ना कार है ना कार चलाती हूँ। तो मैं अपने हस्बैंड को बोलती थी, वो मुझे कहते थे ठीक है मैं तुम्हें छोड़ के आऊँगा, लेके आऊँगा, पर मैं नहीं आता, ये वो जो भी है। और मेरा तो दिल दिमाग मुझे समझ ही नहीं आया क्या हुआ। मैं जिम में जा रही हूँ तो मैं उसमें वो शुक्र करा सौ बार सौ बार सुन रही हूँ और समझ नहीं आ रहा है क्या हो रहा है, और वही सुन के जिम करती हूँ धीरे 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 धीरे। फिर मैं मंदिर में जाती थी, मैं Guruji से एक ही चीज़ मांगती थी, Guruji मुझे तो जोड़ दिया, मेरे हस्बैंड को जोड़ दो, मेरे हस्बैंड को जोड़ दो, मेरे हस्बैंड को जोड़ दो। सारे अंकल मिलते थे, कहते थे आंटी आप आते नहीं, रोज़ आया करो, हर हफ्ते में दो बार आओ, ऐसे आओ वैसे आओ। मैं जब जाती थी Guruji का क्या माथा टेकती थी, Guruji मेरे को मेरे को जोड़ दिया, मेरे हस्बैंड को जोड़ दो। Guruji ने कहा ठीक है। उसकी एक अलग कहानी है, मैं फिर कभी सुनाऊंगी, आज थोड़ा शॉर्ट रखती हूँ। उसके बाद जब मैं आने लगी रेगुलरली तो आंटी यहाँ पे खड़े होके कहते थे Guruji ऐसे थे, Guruji वैसे थे, Guruji ये थे। तो मैं कहती थी Guruji आपने मुझे जब जोड़ना था तब तो आप चले गए इस दुनिया से, मैंने तो आपके बारे में कुछ भी ना देखा ना सोचा ना समझा, मैं तो सिर्फ एक इमेजिन कर रही हूँ कि आप ऐसे थे ये थे। तो मैं Guruji से नाराज़ रहने लगी। मैंने कहा Guruji आप, मैं इतने तीस सालों से वुडब्रिज में रहती हूँ, आपने मुझे क्यों नहीं जोड़ा, मुझे ये क्यों नहीं किया। इंडिया में मेरे रिश्तेदार, मेरी भाभी सब आपसे जुड़े हैं, आपके मंदिर जाते हैं, आपने मुझे क्यों नहीं जोड़ा। तो Guruji ने मुझे आंसर दिया। क्या आंसर दिया मुझे Guruji ने कहा, तुझे ऐसा लगता है ना कि मैंने तेरे को आज जोड़ा है, पर तू, Guruji ने मुझे दो ग्रैंडसन दिए। पहला दिया सात जुलाई को, फिफ्टीन में दिया था, तब तो मैं Guruji से जुड़ी भी नहीं थी। तो Guruji मुझे बता रहे हैं कि देख मैंने तेरे को जोड़ लिया पहले ही, और वो बच्चा होने वाला था जून में, मिड ऑफ द जून बच्चा होने वाला था, पर चूंकि Guruji ने मुझे अपने साथ जोड़ना था, Guruji ने बीस बाईस दिन उस बच्चे को वहीं रखा और सात जुलाई को वो पैदा हुआ। उसके बाद ज़िंदगी बीत रही थी, बीत रही थी, बीत रही थी। फिर मैं मंदिर से इतना ज़्यादा जुड़ गई कि वो मेरे हस्बैंड कभी-कभी शब्द चलाते थे, वो मीरा हो गई मगन। जब मैं वो सुनती थी तो मैं कहती थी ना ना ना, अनीता हो गई मगन। लाइक मैं इतनी पागल हो गई Guruji के लिए कि, और मेरे मुंह से हमेशा यही एक ही चीज़, Guruji मैं नहीं ये सेवा वेवा करती है, मेरे बस की नहीं है, मेरे से ये, मुझे तो सिमरन दो Guruji, मुझे सिमरन दो। Guruji ने मुझे ऐसा सिमरन दिया है, मैं बीस घंटे सोऊं, बाथरूम में हूँ, नहा, कुछ भी जीवन में करती हूँ, खाना पकाती हूँ, कुछ भी, कार में बैठी हूँ, सिर्फ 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 Guruji के शब्द सुनती हूँ। गुरु एक छोटा सा विचार मेरे मन में आता है, Guruji राइट that moment मेरे को उसका आंसर उस शब्द में वहीं खड़े होके सुना देते हैं। और मैं कहती हूँ Guruji मैं तो छः साल से आ रही हूँ, मुझे तो कभी आपने ये शब्द नहीं सुनाया। तो वो कहते हैं मैंने तेरे लिए बचा के रखा था। मैं जुड़ गई। मैंने धीरे धीरे अपने बच्चों को, पहली बेटी, दूसरी बेटी, my younger daughter she married to a white guy, मैं उसको भी लेके आई मंदिर में। बड़ी को लाई, छोटी को लाई, सन इन लॉ को लाई, बेटे पोते को लाई, सबको ले आई। Guruji के दरबार में आते हैं ना, Guruji किसी को भी खाली हाथ नहीं छोड़ते। जिस तरह की बेट मेरी बेटी लाइफ जी रही थी, इतनी लाइक भाग, मतलब kind of high profile life, हर वक्त ट्रैवलिंग, ये वो जॉब, इतनी डिमांडिंग, लेकिन एक सेकंड के लिए टाइम नहीं था। पर Guruji के दरबार में गई, Guruji ने ब्लेस किया, फिर से प्रेग्नेंट हुई। Guruji पता चला डेट आई है अक्टूबर में, पंद्रह अक्टूबर के आसपास, ठीक है। अब मेरी और मेरे हस्बैंड की लड़ाई शुरू हो गई। मेरे हस्बैंड Guruji के दरबार में जाते थे और कहते थे Guruji वीर को खेलने के लिए भाई देना, और मैं कहती थी Guruji मेरे को बेटी चाहिए। मुझे कि नरेंद्र, मेरे हस्बैंड मुझे घर जाके कहते तू तो Guruji के साथ लड़ाई करा रही है, Guruji तेरी बात सुनेंगे ये मेरी। फिर मैंने बहुत दिन सोचा, फिर मैंने बोला Guruji जो ठीक लगता है ना वो दे दो, आप मेरी भी मत सुनो इनकी भी मत सुनो, जो आपको ठीक लगता है वो दे दो। Guruji ने कहा ठीक है। अब वो पंद्रह तारीख आ गई, मैं एक दिन दो दिन, हाय कोविड, सब कुछ बंद है, वैक्सीनेशन आया नहीं है, मैं क्या करूँगी कैसे करूँगी नहीं समझ में आ रहा। एक दिन विचार आया मन में, Guruji नवंबर में देते हो? Guruji कह रहे हैं तू ज़्यादा नहीं है, अभी तो पंद्रह अक्टूबर को बेबी होना है, तू तो अभी एक अक्टूबर आया है, तू बोलती है एक नवंबर, ऐसे नवंबर में कैसे दूंगा? मैंने बोला Guruji सारा घर नवंबर में पैदा हुआ है, नवंबर में दे दो ना। तो Guruji कहते हैं अच्छा चल देता हूँ। तो मैंने कहा Guruji एक तारीख को दे दोगे? तो Guruji कह रहे हैं अब ये एक तारीख का क्या मसला है? मैंने बोला उसकी माँ एक तारीख को पैदा हुई है। तो Guruji कह रहे हैं फिर महीना भी तू चुनेगी? मैंने कहा हाँ, क्योंकि मासी नवंबर में हुई है, उसका डैड नवंबर में है, नाना नानी सारा घर नवंबर में है। घर में दो बच्चे तो दे दिए सात तारीख को, अब नवंबर में दो और एक तारीख को। Guruji कहते हैं तू कुछ ज़्यादा नहीं मांगती? मैंने कहा Guruji I don't know, मेरे मुंह से निकल गया, मैं क्या करूं, मैंने कोई जान के थोड़ी बोला है। तो अच्छा, अब जब चार दिन रह गए, पाँच दिन, तो कैलेंडर में देखा तो पता चला अरे एक तारीख को तो टाइम आगे पीछे हो रहा है। और मेरे को तो वरी। मैंने बोला Guruji ये क्या कर रहे हो, ढाई बजे दे दिया तो तो कैलिफोर्निया मेरी बेटी चली जाएगी, तो मेरा तो पोता बच्चा थर्टी फर्स्ट को ही हो जाएगा, तो तो ढाई बजे के बाद दे देना। तो Guruji कह रहे हैं this is like too much है, मीन्स ये नहीं हो सकता। मैंने बोला पता नहीं मुझे तो, मैंने तो मांग लिया आपसे। आप बिलीव नहीं करोगे, एक तारीख को रात के ढाई बजे two thirty five my daughter called, mummy start करो, हॉस्पिटल आओ, बड़े बच्चे को लेके जाओ। और मैंने नरेंद्र को उठाया कि हमें जाना पड़ेगा। लिटरली एक एक शब्द गुरुजी मेरी बात सुनते हैं, समझते हैं, करते हैं। अब बच्चा पैदा हो गया, एक तारीख को हो गया, सुबह छः बजे शायद उसकी डिलीवरी हुई, अब एग्जैक्ट टाइम मुझे इस वक्त याद नहीं आ रहा। आया दो दिन के बाद मेरी बेटी ने कहा कि मम्मी आप अब बड़े को लेकर हमारे घर आओ और खाना पीना ये वो सब लेकर आओ, एंटर नहीं करने दूंगी, आप छोटे को छू नहीं सकती। तो एज़ मैं, मेरी तो जैसे आदत है, मैंने तो शुरू कर दिया ऐसे ऐसे, क्यों भाई? मैंने बोला मेरा बड़ा पोता तो मेरे घर आया था हॉस्पिटल से और ये और वो और ऐसे, ये क्या कोई तरीका है, मैं बच्चे को देख नहीं सकती, मेरा बच्चा मेरे घर नहीं आएगा। मेरे हस्बैंड बोलते हैं ये टू मच हो रहा है, अभी चुप करके बैठ जाओ, जो बेटी कहती है ऐसा करो। फिर ठीक है, पर गुरुजी के आगे तो बोल दिया है, गुरुजी ने तो करना है, गुरुजी क्या करे। हमारी बेटी पहुंची अपने घर, उनको मैसेज आया, पारसीपनी में रहती है, तेरह चौदह साल से रहती है, आज तक कभी नहीं ऐसे हुआ कि उसके वहाँ लाइट चली गई। घर पहुंची, लाइट चली गई। नवंबर था, फर्स्ट था, बच्चे को अंदर ले जा रहे थे, घर ठंडा था, दो दिन से हॉस्पिटल में थे क्योंकि बाहर भी नहीं आ सकते थे कोविड के टाइम पे। पता चला घर बहुत ठंडा है, नहीं आ सकते। आधी घंटा कार में बैठे, सब दोस्तों को फ़ोन किया, सबने कहा नहीं I don't know क्या हुआ है, लाइट चली गई है। पी एस एन जी को भी फ़ोन किया, सब कुछ हो गया, पता चला नहीं लाइट नहीं आ रही है। थर्टी मिनट्स बैठने के बाद they said कि मम्मी आप रुक जाओ, हम आएंगे, ठीक है। फ़ोन मेरे स्टार्ट कर दिया, पार्कवे पे चढ़ गए। आधा घंटा चलने के बाद मैसेज आता है उसको लाइट आ गई है। उन्होंने कहा नहीं आप इतना दूर उल्टा आके जाएंगे करेंगे तो चलते हैं, वीर को भी वापस ले लेते हैं, तो ले जाएंगे। तो बच्चा आया, मम्मी मम्मी हाथ धो, ऐसे करो, ये करो, मास्क पहनो, बेबी को उठाना है। इतनी सी बात मैंने गुरुजी को बोली थी कि गुरुजी मेरा बच्चा आया है, मुझे गोद में उठाना है। गुरुजी ने मेरी वो बात भी पूरी करा दी। उसके बाद एक बीच में छोटी सी कहानी शुरू करती हूँ। गुरुजी ने मुझे घर ब्लेस किया तो मुझे कहते हैं सत्संग कर, तो चलो जैसे भी करके मैंने सत्संग किया। तो मुझे, मैं सोती थी तो मुझे कंधे पे टैप करते हैं, मुझे कहते हैं उठ खड़ी हो, तेरे घर में सत्संग है ना, क्या बोलेगी तू? मैंने बोला गुरुजी मैं क्या बोलूँ, मुझे कुछ पता नहीं है। गुरुजी मुझे कहते हैं तेरे को कबीर दिया है ना, सारा दिन सुनती है ना उसके दोहे, उसका सत्संग कर।
हो गया, मैंने अपने घर में सत्संग किया, मैंने ये सुनाया। जब सब लोग चले गए, जाने के टाइम मेरी बेटी रोने लग पड़ी। मैंने बोला बेटा तू क्यों रो रही है? वो कहती है मम्मी मैंने आपको कभी बताया नहीं, जब ये पैदा हुआ बच्चा तो मैंने इसका नाम कुछ और रखा था, ही डिडंट रिस्पॉन्ड फॉर कब बहुत टाइम के लिए। फिर हमने इसको कबीर कह के पुकारा तो ही responded. So Guruji knew already कि ही is sending me Kabir, जिसके दोहे मैं सारा दिन रात सुनती हूँ। एक छोटा सा सत्संग और बताती हूँ। आज सुबह सुबह मेरी बेटी एक महीने के लिए कोरिया और जापान जा रही है, उसका कुछ she works in Merck, तो चार दिन का काम है। उसके बाद उसको बहुत बहुत शौक़ है घूमने फिरने का, तो उसके ने अपने हस्बैंड को बोला चार दिन के बाद तुम आओ, हम एक महीना रह के घूम के आएंगे। तो मैं पता नहीं क्यों वो इतनी बिज़ी थी या मैं थी, मेरे दिमाग से निकल गया। मैं उसको बार बार कह रही थी। पिछली बार आई थी, मैंने संजीव अंकल को पूछा मेरे को एक स्वरूप चाहिए, मैंने उठा, मुझे बहुत प्यारा लगा, मैंने सोचा मैं अपने फ़ोन में लगाती हूँ, देखा, लगाया, फिर भी रख दिया, I don't know क्यों साइड पे रख दिया। तो वो कल आई मिलने कि मम्मी मैं ऐसे जा रही हूँ ये वो, तो मैंने उसको बोला बेटा तू जा रही है तो गुरुजी से आज्ञा लेके जाना, ऐसे मत जाना। सब हो गया और इतनी सारी बातें हो गई, अब आधी बातें तो मैं भूल जाती हूँ ना एज यूजुअल। तो मैं जब वो निकल गई तो मैंने उसको लिखा कि बेटा तू गुरुजी के पास जाएगी तो उनको कहना गुरुजी मेरे साथ चलो। अब मैं घर में बैठी हूँ, मैंने बोल दिया उसको, उसका कोई मैसेज नहीं आया। उसने मुझे बताया था मम्मी मेरी कोई पैकिंग नहीं है, और और मैं ऊपर नीचे हो रही हूँ, अपने हस्बैंड को बोल रही हूँ कि वो गई नहीं गई, गुरुजी ने ब्लेस किया उसको नहीं किया, पर मैंने वो संजीव अंकल का स्वरूप उसको दे दिया। उसने मुझे बोला मम्मी कितना प्यारा है ये वाइट कलर का। मैंने बोला बेटा तू अपने पासपोर्ट के अंदर रख ले इसको। शाम को मैं घर में नहीं थी, हम लोग कहीं बाहर गए हुए थे, किसी का फ़ोन आया इस मंदिर से, एक आंटी का। गुरुजी सुन रहे थे वहाँ बैठ के कि इसकी बेटी जा रही है, इतनी बड़ी है, शादी हो गई, पाँच साल हो गए, पर फिर भी मेरा दिल ऐसे होता है अपने बच्चों के लिए। तो गुरुजी सुन रहे थे। गुरुजी कहते हैं कि सुबह यहाँ आ जा। आंटी का फ़ोन आया कि आंटी ऐसे ऐसे है, आप आ, कल आओगे अमृत वेला में। तो गुरुजी ने मुझे खुद बुलाया, मेरी बेटी को के लिए आज्ञा दिलाने के लिए मेरे हस्बैंड को और मुझे दोनों को सुबह बुलाया। और मैं वो ही हूँ जो आज से तीन महीने पहले कोई मुझे कभी कहता था ना आंटी अमृत वेला आया करो, मैं बोलती थी है पागल है क्या ये लोग, लाइक ये मतलब आधी रात को उठ के जाते हैं, ये क्या बातें कर रहे हैं।
पर एक दिन अश्विनी अंकल ने मेरे को बोला, आंटी शिवरात्रि का सुबह सुबह हम Kilmer में ऐसा बहुत अच्छा कर रहे हैं, आप आओगे? मैंने अपने हस्बैंड की तरफ देखा ऐसे, मैंने बोला ये तो Guruji ने साक्षात मुझे बुलाया है, बस ऐसे बाहाँ दे रहे हैं, मैं बाहाँ नहीं छोड़ सकती, चाहे आधी रात हो या कुछ भी हो। तीन चौथी बार आज आई हूँ, आप बिलीव नहीं करेंगे, चारों बार इस फ़ोन में अलार्म लगा के सोती हूँ। उसके पहले Guruji मुझे ऐसे करते हैं, उठती हूँ आँख से, बाथरूम जाती हूँ, फिर अलार्म आके बंद करती हूँ। Guruji को सब पता है। Guruji दो तीन चीज़ें बोलूँगी, Guruji ने क्या सिखाया मुझे। Guruji ने मुझे सिखाया शुक्राना, जो मेरे को कभी किसी ने नहीं सिखाया। सब कुछ ले लिया, पा लिया, फिर भी ग्रिप करते, ये नहीं वो नहीं, ऐसे नहीं है वैसे नहीं है। एक एम के का बैग ले लिया तो इससे बड़ा चाहिए, काला ले लिया तो पीला चाहिए, पीला चाहिए तो सफ़ेद है, ये चाहिए वो चाहिए, हर वक्त चाहिए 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 चाहिए। Guruji ने सिखाया शुक्राना। Guruji ने कहा तू एक कदम मेरे पास बढ़ा, मैं तेरे पास सौ कदमों से चल के आऊँगा, तेरे को गले से लगाऊंगा, तू बोल। लेकिन मैं, मेरे लिए मेरे माँ बाप भाई बहन जो कुछ है मेरे भगवान ये हैं। मैं इनको प्यार भी करती हूँ, गुस्सा भी करती हूँ, लड़ती भी हूँ, हर चीज़ करती हूँ। मेरा सात साल का पोता, जब मेरी बेटी मुझे फ़ोन करके कहती है mummy he saying I I am making prayer to Guruji, make me feel better soon. ये है जो Guruji ने मुझे दिया है कि मैं तो जुड़ी, मैंने अपने हस्बैंड को जोड़ा, मैंने अपने दो बेटियों को जोड़ा, मैंने दो अपने सन इन लॉ को जोड़ा, मैंने उनके आगे फैमिली को जोड़ा, उसके बाद मैंने अपने दोनों पोतों को जोड़ा। वो मेरे घर आते हैं, वो कभी नहीं कहते कि नानी मुझे पानी दे दो, वो कहते हैं नानी वेयर is जल प्रसाद, वेयर is Guruji, जय Guruji. इतने छोटे छोटे बच्चे हैं, दो साल का है वो, बोलता है जय Guruji जय Guruji. मेरे पास हज़ारों सत्संग है, होप आंटी मुझे दोबारा बुलाएं। शुक्राना Guruji मुझे अपने पास बुलाने का, अपने साथ रखने का, अपनी बेटी बनाने का, इतना अच्छा परिवार देने का, जो तीस साल से ऐसे लगता था कि फैमिली नहीं है, फैमिली नहीं है, फैमिली नहीं है, वो आज Guruji ने दी है। इतने प्यारे लोग हैं, इतना प्यार करते हैं, इतना welcome करते हैं, शब्द नहीं है मेरे पास बोलने के लिए। जो भी यहाँ बैठा है, इससे बड़ा दुनिया में खुशकिस्मत कोई नहीं हो सकता। ये ऐसी जगह है जहाँ पे आपको, आप इतना मांगोगे आपको इतना मिलेगा। आप सिर्फ क्या कहना है Guruji, शुक्राना शुक्राना Guruji, जय Guruji, शुक्राना Guruji, that's it. और Guruji झोलियाँ भरते रहते हैं, भरते रहते हैं, भरते रहते हैं। ये आंसू नहीं है, ये प्यार है Guruji का।
ॐ नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ॐ नमः शिवाय, Guruji सदा सहाय।